सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel Saxena CP classes को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारा लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मैं chandra prakash आपके अपने YouTube channel Saxena CP classes में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं <coughs> 100 क्वेश्चन लेकर आया हूं। कितना? 100 क्वेश्चन किसका? हिंदी का बहुविकल्पी क्वेश्चन है। इसमें से आप करेंगे तो मैं गारंटी कर रहा हूं कुछ ना कुछ फंसेगा ही। बहुविकल्पी से आपको क्या अति लघुत्तरी में भी क्या होगा, फायदा मिलेगा। तो ज्यादा बात ना करते हुए दोस्तों मैं कहना चाहूंगा, यदि हमारे चैनल पे आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। हम लोग पहला क्वेश्चन आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? अंतस्थ व्यंजनों की संख्या होती है। तो दोस्तों अंतस्थ व्यंजनों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है आपकी? चार होती है। कितनी होती है? चार। और अंतस्थ व्यंजन क्या होते हैं? य, र, ल और व। दोस्तों हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या, अगला क्वेश्चन है हिंदी भाषा में स्वरों की संख्या है। तो दोस्तों हिंदी भाषा में जो स्वरों की संख्या होती है वो कितनी होती है आपका? ग्यारह होती है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि हिंदी भाषा में व्यंजनों की संख्या। तो दोस्तों हिंदी भाषा में जो व्यंजनों की संख्या होती है वो कितनी होती है आपकी? तैंतीस। कितनी होती है आपकी? तैंतीस। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाषा की सबसे छोटी और महत्वपूर्ण इकाई क्या है? तो दोस्तों भाषा की जो सबसे छोटी और महत्वपूर्ण इकाई क्या होती है आपका? वर्ण होता है। क्या होता है आपका? वर्ण होता है। अगला क्वेश्चन बन रहा है कि भाषा अभिव्यक्ति के साधन है। तो दोस्तों भाषा अभिव्यक्ति क्या होता है? बोलकर और सुनकर, लिखकर और पढ़कर, अ प्लस ब दोनों। तो दोस्तों ये हो जाएगा अ प्लस ब दोनों। अगला क्वेश्चन आपका बनता है कि वर्ण ब का उच्चारण स्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों ये क्या होता है? देखिए देखिए प फ ब ये किससे होता है आपका दोस्तों? ओष्ठ से होता है। किससे होता है आपका? ओष्ठ से होता है। किससे? ओष्ठ से। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि ल का उच्चारण स्थान है। तो दोस्तों ल का जो उच्चारण स्थान होता है वो कहां पर होता है आपका? तालव्य से होता है। किस चीज से? ल। दोस्तों ये सब चीजों का आप क्या करिए, खुद बोल करके एक बार करिए। देखिए ल, ल करिएगा तो क्या होता है आपका जीभ कहां पर टच करती है आपकी? तालु में। इसलिए क्या होता है इसका? तालव्य होता है। अगला क्वेश्चन आपका बन रहा है कि निम्न में ह्रस्व ध्वनि है। दोस्तों ह्रस्व ध्वनि का मतलब होता है छोटी ध्वनि। तो सबसे छोटी ह्रस्व में क्या होता है? अ ई उ री ले आता है, अ ई उ और री। तो इसमें क्या होगा आपका दोस्तों? देखिए ये सब बड़ी है तो ये क्या होगा? ये सब क्या है? दीर्घ है। और ये क्या होगा? री क्या है आपका? ह्रस्व ध्वनि है। अगला क्वेश्चन बन रहा है आपका निम्न में से ह्रस्व स्वर नहीं है। दोस्तों ह्रस्व स्वर क्या कौन सा है? नहीं है। तो दोस्तों देखिए अ ई उ ये सब क्या है? ह्रस्व स्वर है। आ क्या है आपका? ह्रस्व स्वर नहीं है। दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है? शब्दों के शुद्ध उच्चारण का विकास होता है। दोस्तों शब्दों के जो शुद्ध उच्चारण का विकास क्या होता है? वाचन शिक्षण के द्वारा, लेखन शिक्षण के द्वारा, अ प्लस ब दोनों के द्वारा। दोस्तों तो इसका क्या होता है? अ प्लस ब दोनों के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन आपका पूछ रहा है ध्वनि के नियम का प्रारंभ किया। तो दोस्तों ध्वनि के जो नियमों का प्रारंभ किसने किया था? ग्रियर्सन ने किया था। किसने किया था आपका? ग्रियर्सन ने किया था। अगला क्वेश्चन बनता है कि हिंदी में कितनी बोलियां प्रचलित हैं? दोस्तों हिंदी में जो है अट्ठारह बोलियां प्रचलित हैं। कितनी? अट्ठारह बोलियां प्रचलित हैं। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि वर्ण द प्लस य से मिलकर संयुक्त वर्ण बनता है। दोस्तों द और य से मिलकर के कौन सा संयुक्त बनता है? आपका द बनता है। क्या बनता है आपका? द बनता है। और अगला क्वेश्चन आपका, जिन वर्णों का उच्चारण बिना बाधा और अवरोध के होता है ऐसे वर्णों को क्या कहते हैं दोस्तों? ऐसे वर्णों को हम क्या बोलते हैं? स्वर कहते हैं। स्वर का मतलब होता है स्व प्लस र, स्वतंत्र रूप से उच्चारण जिनका किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है निम्न में से कौन सा असत्य है? तो दोस्तों त त कह रहा है कि ओष्ठ व्यंजन है, तो दोस्तों त क्या होता है आपका? दंत व्यंजन होता है। और श उष्म व्यंजन सही है। फ जो होता है ओष्ठ व्यंजन है, ये भी सही है। छ क्या होता है? संयुक्त व्यंजन, ये भी सही है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है च वर्ग है। दोस्तों च वर्ग है तो दोस्तों के से क वर्ग क्या होता है? कंठ से बोला जाता है। च, च से चालू मतलब तालव्य से बोला जाता है, ठीक है। तो च वर्ग क्या होता है आपका? तालव्य होता है। निम्न में से कौन पार्श्विक है? तो दोस्तों ल क्या होता है? पार्श्विक होता है। क्या होता है आपका? पार्श्विक होता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं। तो दोस्तों <coughs> ड ढ जो होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? ड और ढ को क्या बोलते हैं? उत्क्षिप्त व्यंजन बोलते हैं। दोस्तों ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है। दोस्तों ज्ञ वर्णमाला में क्या क्या माना जाता है? संयुक्त व्यंजन। क्या माना जाता है आपका? संयुक्त व्यंजन। अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों, इसमें पूछा है कि छ का निर्माण किन दो वर्णों के मेल से बनता है? दोस्तों छ का निर्माण होता है क प्लस स, क स संवर्ण छ, तो इसमें कौन सा होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए, क और श। अगला क्वेश्चन बनता है निम्न में से कौन अंतस्थ व्यंजन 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 वर्ण नहीं है? दोस्तों अंतस्थ जो व्यंजन होता है आपका होता है य, र, ल और व। तो दोस्तों इसमें म क्या है? अंतस्थ व्यंजन नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि वर्णमाला में कितने स्पर्शी स्पर्श संघर्षी भी कहा जाता है? दोस्तों जो वर्णमाला का जो च वर्ग होता है वो क्या होता है? स्पर्श संघर्षी बोला जाता है उसको। क्या होता है? स्पर्श संघर्षी बोला जाता है। अगला क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से किसे शब्द में शुद्ध मात्रा प्रयुक्त हुई है? तो दोस्तों इसमें जो आपका संयुक्त मात्रा जो शुद्ध प्रयुक्त हुई है वो रे णु में की हुई है। किसमें? रे णु में। अगला क्वेश्चन बन रहा है कि निम्न में से कौन सा युग्म कंठ तालव्य है? दोस्तों कंठ तालु, कंठ और तालु से। तो दोस्तों ये कौन सा है? ए ए ए और कंठ और तालु से होकर के बोला जाता है। दोस्तों पूछ रहा है औ का उच्चारण स्थान। तो दोस्तों औ का जो उच्चारण स्थान होता है वो क्या होता है? कंठोष्ठ, क्योंकि <coughs> कंठ और ओष्ठ के द्वारा इसका क्या होता है? उच्चारण होता है। छब्बीसवां क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन स्पर्श संघर्षी है? दोस्तों स्पर्श संघर्षी क्या होता है? च वर्ग जो होता है क्या होता है? स्पर्श संघर्षी होता था। इसमें क्या हो जाएगा आपका? च क्या होगा? स्पर्श संघर्षी होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि व का उच्चारण स्थान है। तो दोस्तों व का जो उच्चारण स्थान होता है वो कहाँ होता है? दंतोष्ठ से। किससे? व, व अगर आप बोलेंगे तो क्या होगा? ऊपर वाला दांत और नीचे वाला ओठ क्या होता है? आपस में टच होता है, इसलिए होते हैं दंतोष्ठ। दोस्तों फ का उच्चारण स्थान है, तो फ का जो उच्चारण स्थान होता है किससे होता है दोस्तों? ओष्ठ के द्वारा। किसके द्वारा होता है? ओष्ठ के द्वारा। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन उष्म व्यंजन नहीं है? तो दोस्तों उष्म व्यंजन होता है श, श, <coughs> तो दोस्तों इसमें से आपका जो हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा प, प और र, ये दोनों नहीं होगा दोस्तों, ये दोनों उसमें व्यंजन नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछ बनता है आपका कि संयुक्त स्वर है। तो दोस्तों संयुक्त स्वर क्या होता है? देखिए <coughs> आ, ई, उ, ए और ओ, ये क्या है सबका संयुक्त स्वर है। क्या होते हैं? संयुक्त स्वर है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका कि हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या। तो दोस्तों हिंदी वर्णमाला में जो वर्णों की संख्या होती है वो कितनी होती है आपकी? बावन होती है। कितनी होती है? बावन होती है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं आपके? <coughs> संयुक्त व्यंजन जो होते हैं आपका पांच होता है। कितना होता है आपका? पांच होता है, चार होता है दोस्तों। कितना होता है आपका? चार होता है संयुक्त व्यंजन। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है हंस पद का चिन्ह क्या होता है? तो दोस्तों हंस पद का चिन्ह जो होता है ये आपका क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा? आपका ब हो जाएगा। अर्ध संवित स्वर किसे कहते हैं? तो दोस्तों अर्ध संवित स्वर, तो दोस्तों अर्ध संवित स्वर क्या है आपका? ए और औ है। ये क्या होते हैं? अर्ध संवित स्वर होते हैं। अगला क्वेश्चन है कंठ ध्वनि का सही प्रयोग है। तो दोस्तों कंठ ध्वनि का जो सही प्रयोग है वो किसे बोलते हैं आपका? कंठ ध्वनि का सही प्रयोग आपका क्या है? ध्वनि का सही प्रयोग। तो दोस्तों कुर्सी को बोलेंगे तो इसमें कंठ का, इसमें पूछ रहा है कि आपका कंठ का यूज किसमें किया गया है। तो लोग ख बोलेंगे तो इसमें क्या है? कंठ का ख ड़ क जितना भी है आपका क्या है? कंठ से बोला जा रहा है। तो दोस्तों लिख रहा है कि इसमें से निम्न में से कौन सा मूर्धन्य ध्वनि नहीं है? तो दोस्तों मूर्धन्य इसमें से जो ध्वनि नहीं है वो क्या है? ये है, इसको मूर्धन्य नहीं बोलते हैं। अगला क्वेश्चन बना है ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होता है। दोस्त कह रहा है कि ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होता है। तो दोस्तों <coughs> किसके आधार पर? दोस्तों ध्वनि का जो उच्चारण होता है कहाँ से होता है? कंठ के आधार पर होता है। ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होता है। तो दोस्तों किससे होता है? कंठ के। अब अगला क्वेश्चन पूछ रहा है आपका, नहीं ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होती है। तो दोस्तों ये दांत से होता है। किससे होता है आपका? दंत से होता है। किससे होता है आपका? दंत से होता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन बोल रहा है दंतोष्ठ से उच्चरित होने वाले व्यंजन है। दोस्तों दंत और ओष्ठ से, तो दोस्तों ये कौन सा होगा आपका? फ और व। क्या होगा? फ और व। अगला क्वेश्चन बन रहा है कि निम्नलिखित निम्न में से किस वर्ण का उच्चारण कंठ से होता है? तो दोस्तों क, किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ नहीं है? दोस्तों इसमें पूछा है उच्चारण स्थान कंठ नहीं है, तो दोस्तों ये है आपका क्या है? ढ। क्या है आपका? ढ। अगला क्वेश्चन आपका क्या आ रहा है निम्न में से कौन संयुक्त वर्ण नहीं है? तो दोस्तों इसमें से कौन सा है आपका संयुक्त जो वर्ण नहीं है? तो दोस्तों क्या है? री। ये क्या है आपका संयुक्त वर्ण नहीं है। दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा सही है? तो दोस्तों क्या कह रहा है निम्न में से कौन सा सही है। दोस्तों इसमें अगर देखेंगे क्या कह रहा है, ड ढ को वर्णमाला में स्थान प्राप्त है। अब पहला था तीसरा वर्ण महाप्राण है। तो दोस्तों इसमें जो है किसको ड ढ को क्या होता है, वर्णमाला स्थान प्राप्त है। तो ये कौन सा आपका देखिए च छ ज झ, ये क्या है, स्पर्श संघर्षी है। ये क्या है, स्पर्श संघर्षी, ये सही है, स्पर्श के साथ इसे संघर्ष भी करना पड़ता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सही शब्द है। तो दोस्तों इसमें से जो सही शब्द है वो क्या है आपका, परीक्षा है। क्या आपका, परीक्षा है। अगला पूछ रहा है उपकार का विलोम है। दोस्तों उपकार का जो विलोम होता है वो क्या होता है आपका, अपकार होता है। क्या होता है आपका, आपका अपकार होता है। और कह रहा है अगला क्वेश्चन ऐश्वर्य का विलोम है। दोस्तों ऐश्वर्य, ऐश्वर्य का जो विलोम होता है वो क्या होगा आपका, अनैश्वर। क्या होगा आपका, अनैश्वर। अगला क्वेश्चन है ओजस्वी का विलोम है। दोस्तों ओजस्वी का जो विलोम होता है वो क्या होता है आपका, निस्तेज। क्या होता है आपका, निस्तेज। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि करुण का विलोम है। दोस्तों करुण, तो करुण का जो विलोम होता है वो क्या होता है आपका, कृतघ्न। क्या होता है आपका करुण का, नहीं, करुण का जो विलोम होता है वो होता है शीलवान। क्या होता है आपका, शीलवान होता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि कृत्रिम, क्या पूछ रहा है, कृत्रिम का विलोम है। तो दोस्तों कृत्रिम का जो विलोम होता है वो क्या होता है आपका, प्राकृतिक। कृत्रिम का मतलब होता है मतलब कि मशीनों के द्वारा बनाया होता है, उसका क्या होगा, प्राकृतिक। दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका अभिज्ञ का विलोम है। तो दोस्तों अभिज्ञ का जो विलोम होगा वो क्या होगा आपका, अज्ञ होगा। अगला क्वेश्चन है इष्ट का विलोम है। किसका, इष्ट का विलोम है। तो दोस्तों इष्ट का जो विलोम होगा वो क्या होगा, विरोधी, नहीं अनिष्ट। क्या होगा आपका, अनिष्ट। अगला क्वेश्चन है कि लघु का जो विलोम है, तो लघु का जो विलोम हो, क्या होगा, लघु मतलब छोटा, तो क्या हो जाएगा आपका, गुरु। गुरु का मतलब क्या होता है, बड़ा। क्या होता है आपका, गुरु का मतलब क्या होता है आपका, बड़ा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, अगला क्वेश्चन है पर्वत का समानार्थी है। तो दोस्तों पर्वत का जो समानार्थी होता है वो क्या होता है आपका, कूट होता है। क्या होता है आपका, कूट होता है। और अगला क्वेश्चन क्या है, विरोध का विलोम है। तो दोस्तों विरोध का जो विलोम होता है, अगर विरोध करेंगे उसका विरोध क्या होगा आपका, उल्टा विलोम, समर्थन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दिन का विलोम। तो दो, दोस्तों दिन का जो विलोम क्या होगा आपका, रात होगी। अगला क्वेश्चन है आनंद का पर्यायवाची है। तो दोस्तों आनंद का पर्यायवाची क्या होगा, सहकार। क्या होगा, सहकार होगा। अगला क्वेश्चन है इंद्र का पर्यायवाची है। तो दोस्तों इंद्र का जो पर्यायवाची होता है वो क्या होता है आपका, महिषुर होता है। क्या होता है आपका, महिषुर होता है। अगला क्वेश्चन है कि तरंग का पर्यायवाची क्या है। तो दोस्तों तरंग का जो पर्यायवाची होता है वो क्या होता है, उर्मी होता है। क्या होता है, उर्मी होता है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से एक अग्नि का पर्यायवाची नहीं है। दोस्तों अग्नि का जो पर्यायवाची है वो क्या होता है, अनिल। क्या होता है, अनिल। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द आकाश का पर्यायवाची नहीं है। दोस्तों आकाश का जो पर्यायवाची आपका कौन सा नहीं है आपका, व्योम।
ये किसका होता है? <coughs> ये आकाश का क्या होता है आपका पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन शब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? किसका? सरस्वती का। तो दोस्तों सरस्वती का जो पर्यायवाची है पद्मा, ये क्या है? सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? दोस्तों <coughs> सूर्य का जो पर्यायवाची शब्द है वो क्या आपका नहीं है? निशाकर। क्या है आपका? निशाकर। अगला क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में कौन सा शब्द सुंदर का पर्यायवाची नहीं है? दोस्तों सुंदर का जो पर्यायवाची होता है वो क्या होता है आपका? मंजुल नहीं है। क्या है आपका? मंजुल सुंदर का पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन आपका है कि ऊर्जा का समानार्थी नहीं है। तो दोस्तों ऊर्जा का जो समानार्थी क्या होता है? ओज नहीं होता है। क्या होता है आपका? ओज ऊर्जा का समानार्थी नहीं होता है। अगला क्वेश्चन क्या है आपका कि हर्ष शोक दुख तथा घृणा, हर्ष शोक दुख तथा घृणा आदि आदि घोतक शब्दों के पश्चात कौन सा कौन सा चिन्ह लगता है? तो दोस्तों इन सब चीजों के बाद क्या होता है? विस्मयादि बोधक चिन्ह लगता है। जैसे कि दुख बहुत ज्यादा होता है तो इसमें इस, इस टाइप का चिन्ह लगता है, तो क्या होता है? विस्मयादि बोधक चिन्ह लगता है। अगला क्वेश्चन आपका प्रश्न सूचक विराम का चिन्ह है। क्या आपका प्रश्न सूचक विराम का जो चिन्ह है? तो दोस्तों प्रश्न सूचक सूचक विराम का जो चिन्ह होता है ये होता है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन सी ध्वनि अंतस्थ नहीं है? तो दोस्तों इनमें से ब जो होता है वो अंतस्थ ध्वनि नहीं है, क्योंकि अंतस्थ जो होता है य र ल व होता है। अगला क्वेश्चन है पाठ्यवस्तु विश्लेषण होता है। तो दोस्तों पाठ्यवस्तु जो विश्लेषण होता है कह रहा है एक कहानी द्वारा, एक कविता का, एक निबंध का, एक कालांश की शैक्षिक सामग्री का। तो दोस्तों एक कालांश की शैक्षिक सामग्री का होता है। अगला क्वेश्चन है आपका गृह कार्य में प्रश्न करवाए जाते हैं। तो दोस्तों गृह कार्य में प्रश्न करवाए जाते हैं अबोध की दृष्टि से, ज्ञान की दृष्टि से, अ प्लस ब दोनों। तो दोस्तों अ प्लस ब दोनों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वाचन शिक्षण की विधि है। दोस्तों क्या है? वाचन शिक्षण की विधि है। इसमें क्या है आपका? संप्रेषण विधि, अनुकरण विधि, अ प्लस ब दोनों। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा? अ प्लस ब दोनों। अगला क्वेश्चन है आपका मौन वाचन शिक्षण का उद्देश्य है। क्या है आपका? मौन वाचन शिक्षण का उद्देश्य है। तो दोस्तों मनन शक्ति का विकास, तार्किक योग्यता का विकास, अ प्लस ब दोनों। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा? अ प्लस ब दोनों। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि लेखन शिक्षण की प्रमुख विधि है। तो दोस्तों लेखन शिक्षण की जो प्रमुख विधि जो होता है देखिए तो क्या होता है कि आपका <clears throat> लेखन शिक्षण। तो दोस्तों लिखने का क्या होता है, इसमें कौशल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? लिखने का कौशल होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है वाचन शिक्षण का उद्देश्य है। दोस्तों वाचन शिक्षण का जो उद्देश्य होता है बोलने के लिए कौशल, पढ़ने के लिए कौशल, अ प्लस ब दोनों। दोस्तों क्या होगा? अ प्लस ब दोनों। ये सब क्या है? वाचन शिक्षण का कौशल है। अगला क्वेश्चन क्या है कि ह्रस्व स्वर कौन सा नहीं है? तो दोस्तों इसमें ह्रस्व स्वर कौन सा है आपका? आ क्या होता है? ह्रस्व स्वर नहीं है। अ ई उ ऋ क्या होता है आपका? श्री ह्रस्व स्वर होता है। अब पूछ रहा है अगला क्वेश्चन य र ल व्यंजन कहलाता है। दोस्तों य र ल क्या होता है आपका? अंतस्थ व्यंजन कहलाता है। क्या होता है आपका? अंतस्थ व्यंजन कहलाता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है द्विज शब्द का अर्थ है। दोस्तों द्विज शब्द का अर्थ ब्राह्मण, दांत, पक्षी। तो दोस्तों ये सब इनमें से सभी। तो क्या होता है द्विज शब्द का क्या होता है अर्थ होता है? इनमें से सभी होता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि लिपि विकास का प्रथम सोपान है। तो दोस्तों लिपि विकास का जो प्रथम सोपान होता है चित्रलिपि, वर्णलिपि, अक्षर लिपि, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों लिपि विकास का प्रथम सोपान क्या है? इनमें से कोई नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है जंगम का विलोम शब्द है। तो दोस्तों क्या पूछ रहा है कि जंगम का विलोम शब्द है। दोस्तों जंगम का जो विलोम शब्द होता है वो आपका क्या होता है? <coughs> स्थावर होता है। क्या होता है आपका? स्थावर होता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि अनुग्रह शब्द का विलोम है। किसका? अनुग्रह शब्द का विलोम है। दोस्तों अनुग्रह शब्द का जो विलोम होता है वो क्या होता है? देखिए अनुग्रह है, अनुग्रह तो उसका क्या करेंगे हम? विग्रह क्या होगा आपका? उसका विलोम होगा। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि अब्ज शब्द का अर्थ है। दोस्तों शंख, कमल, कपूर। तो दोस्तों उपर्युक्त में से सभी। अब शब्द का जो अर्थ होता है वो शंख भी होता है, कमल भी होता है और उपर्युक्त में से सभी भी होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका क्या बनता है? क से म तक के व्यंजन कहलाते हैं। दोस्तों क से म तक के जो व्यंजन कहलाते हैं वो क्या होते हैं आपका? स्पर्शी व्यंजन। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध है? निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध है? तो दोस्तों इसमें से क्या होगा? देखिए आधीन, अधीन, इनमें से ये क्या आपका, आपका अधीन, ये क्या है आपका? शुद्ध है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मॉन्टेसरी विधि का उपयोग करते हैं। मॉन्टेसरी विधि का उपयोग करते हैं। तो दोस्तों मॉन्टेसरी विधि का जो प्रयोग होता है वो कहाँ पर होता है आपका? सस्वर वायन के लिए। किस पे होता है? ए, लेखन शिक्षण में, सॉरी लेखन शिक्षण में किसका होता है? मॉन्टेसरी विधि का उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि संयुक्त छह संयुक्त वर्ण सोपान है। दोस्तों क स सवर्ण क्या होता है? छह होता है। इसमें से कौन आपका होगा जाएगा? ये वाला क प्लस श द, ऑप्शन नंबर द. क स सवर्ण क्या होता है? छह। अगला क्वेश्चन आपका क्या बन रहा है कि पर्वत शब्द का समानार्थी शब्द है। तो दोस्तों पर्वत शब्द का जो समानार्थी शब्द होता है वो क्या होता है आपका? पर्वत शब्द का जो समानार्थी शब्द होता है वो क्या होता है आपका? पादप। क्या होता है आपका? पादप होता है। अगला क्वेश्चन है विरोध शब्द का विलोम है। दोस्तों विरोध शब्द का जो विलोम होगा वो क्या होगा आपका? विरोध शब्द का विलोम सहायता करेंगे ना, विरोध के जगह क्या होता है? उल्टा सहायता। श श श व्यंजन कहलाते हैं। तो दोस्तों श श श जो व्यंजन होते हैं क्या होता है आपका? उष्म व्यंजन होते हैं। अगला पूछ रहा है कि अहि शब्द का अर्थ है क्या है? अहि। तो दोस्तों अहि ब्याल ही जैसे, तो अहि का मतलब क्या होता है? सर्प। क्या होता है आपका? सर्प। स्थावर का विलोम शब्द है। तो दोस्तों स्थावर का जो विलोम शब्द होता है उसका जंगम होता है। क्या होता है आपका? जंगम होता है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से शुद्ध क्या है? निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है। तो दोस्तों ये क्या है? <clears throat> शुद्ध क्या शब्द आपका? कुमुदिनी होता है। क्या होता है आपका? कुमुदिनी होता है। अगला क्वेश्चन है कि भाषा संसार का नामदय चित्र है, यह कथन किसका है? दोस्तों यह जो कथन था आपका किसका था? सुमित्रा नंदन पंत जी का था। किसका था आपका? सुमित्रा नंदन पंत जी का था।
अगला क्वेश्चन है आपका कि देवनागरी लिपि में, देवनागरी लिपि की विशेषता से संबंधित नहीं है। जो बोला जाता है वही लिखा जाता है, एक वर्ण में दूसरे वर्ण का भ्रम नहीं होता है, शिरोरेखा का प्रयोग अनावश्यक केवल अलंकरण के लिए, एक वर्ण संकेत के अनिवार्य एक ही ध्वनि में व्यक्त होती है। तो दोस्तों ये है शिरोरेखा प्रयोग अनावश्यक केवल अलंकरण के लिए किया जाता है, ऐसा नहीं है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई। तो दोस्तों भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है आपका वर्ण होती है, जैसा कि ये पहले भी मैं बता चुके हूँ। तो वर्णमाला का जो आशय क्या होता है, तो वर्णमाला का आशय है, तो दोस्तों वर्णमाला का जो आशय होता है वो क्या होता है? वर्णों का व्यवस्थित क्रम को क्या बोलते हैं आप लोग? वर्णमाला कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या होती है। दोस्तों तो अगला इसमें हिंदी माला में <clears throat> मूलतः वर्णों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है आपकी? बावन होती है। अगला क्वेश्चन पूछा है ड तथा ढ वर्ण है, तो दोस्तों इसको क्या बोलते हैं हम लोग? उत्क्षिप्त ये सब व्यंजन है। क्या है आपका? उत्क्षिप्त व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है श का उच्चारण स्थल है। दोस्तों श का जो उच्चारण स्थल है ये क्या होता है आपका? ये किससे होता है आपका? तालु से होता है। किससे होता है आपका? तालु से होता है। आनंद का विलोम है। दोस्तों आनंद का जो विलोम क्या होगा? आनंद का विलोम क्या होगा? <clears throat> तो दोस्तों आनंद का <clears throat> विलोम क्या होगा आपका? विषाद हो जाएगा। अगला और लास्ट क्वेश्चन क्या है कि शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो दोस्तों शुद्ध श्रृंगार, तो दोस्तों शुद्ध वर्तनी में श्रृंगार इस प्रकार से लिखा जाता है। किस प्रकार से लिखा जाता है? इस प्रकार से लिखा जाता है। पहला मेरा प्रश्न पूछ रहा है कि अर्वाचीन और उचित का क्रमशः विलोम बताइए। तो दोस्तों अर्वाचीन का जो होता है विलोम वो होता है आपका क्या होता है? प्राचीन। क्या होता है आपका? प्राचीन। और उचित का क्या होता है? अनुचित। उचित का क्या होता है? अनुचित। और दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि अग्नि, अमृत तथा गणेश के दो दो समानार्थी सम, अर्थ बताइए। तो दोस्तों समानार्थी का मतलब होता है समान प्लस अर्थ, जो समान अर्थ होता है उनके पर्यायवाची शब्द इनको भी बोलते हैं। तो जैसे अग्नि का क्या होता है कि अनल, पावक, आग। अमृत का पीयूष, सुधा, व्योम। गणेश का लंबोदर, विनायक, गणपति। दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है, शब्द एवं पद से क्या समझते हैं? तो दोस्तों वर्णों के सार्थक मेल को शब्द बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्णों का जो सार्थक मेल होता है उसे क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। तथा कविता की कुछ पंक्तियों के मेल को पद या छंद कहते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है हमारा, अंश और अंश में अंतर बताइए। तो दोस्तों इस अंश का जो मतलब होता है वो होता है आपका कंधा, और इस अंश का मतलब होता है आपका भाग। क्या होता है आपका? भाग। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपका अज्ञ और उन्मुख का क्रमशः विलोम बताइए। तो दोस्तों अज्ञ का जो विलोम होता है वो विज्ञ होता है, और उन्मुख का जो विलोम होता है वो आपका विमुख होता है। क्या होता है? विमुख होता है। अगला क्वेश्चन आपका बनता है कि भृंग और पिट्स शब्द के क्रमशः दो दो पर्यायवाची बताइए। तो दोस्तों दो दो पर्यायवाची भृंग का होता है मधुप, मधुकर, भ्रमर, भौरा, और विटप का आपका पर्यायवाची होता है तरु, पेड़, वृक्ष, पादप।
अगला क्वेश्चन पूछता है कि श्रुत श्रुत लेख का क्या उद्देश्य होता है? तो दोस्तों श्रुत लेख को अंग्रेजी भाषा में डिक्टेंशन कहा जाता है। डिक्टेंशन का मतलब कि हाईलाइट करना होता है। तो दोस्तों श्रुतलेख को अंग्रेजी भाषा में डिक्टेशन कहा जाता है। अध्यापक बच्चों को कक्षा पांच से ही श्रुतलेख की शिक्षा देना आरंभ कर दे तो क्या होता है, अच्छा होगा। श्रुतलेख दोस्तों क्या होता है, श्रुतलेख सुनकर लिखा जाता है, अध्यापक बोलता है और छात्र उसे क्या करते हैं, लिखते लिखते जाते हैं। श्रुतलेख का उद्देश्य हिज्जे पुरुष करना तथा लिखने में तीव्रता का क्या करना, विकास करना होता है। क्या होता है, विकास करना होता है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, छह वर्ण किसके योग से बना होता है? तो दोस्तों क स सवर्ण छ, क और स के योग से क्या बनता है आपका, छह वर्ण बनता है। और समानार्थी शब्द का आशय लिखिए। तो दोस्तों एक अर्थ को प्रकट करने वाले शब्दों को पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपका पूछता है कि व्यंजन का अभिप्राय स्पष्ट कीजिए। दो, दोस्तों जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु को मार्ग में विभिन्न अंगों से टकराने के कारण रुकावट आती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। ये क्या होता है, व्यंजन क्या होता है, स्वरों की सहायता से इसका उच्चारण होता है। अगला क्वेश्चन पूछता है आपका कि हिंदी के कौशलों के नाम लिखिए। तो दोस्तों हिंदी भाषा के कौशल क्या है, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। ये क्या है आपका, हिंदी भाषा के कौशल है। तो दोस्तों ध्वनि क्या है, ध्वनि क्या होती है? तो दोस्तों ध्वनि भाषा की सबसे छोटी इकाई और सर्वाधिक महत्वपूर्ण इकाई होती है। ध्वनि क्या होती है, भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं, ध्वनि कहते हैं। और भाषा किसे कहते हैं दोस्तों, अगर क्वेश्चन पूछे तो ध्वनि चिन्हों के समाविष्ट को क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं। ध्वनि ध्वनि चिन्हों के समाविष्ट को क्या कहते हैं आपका, भाषा कहते हैं। अगला क्वेश्चन बन रहा है कि भाषा निर्माण का ढांचा किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों भाषा निर्माण का संपूर्ण ढांचा कहां पर करता है, ध्वनि संकेतों पर करता है। कहां पर आपका करता है, ध्वनि संकेतों पर करता है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, ध्वनि विज्ञान का संबंध किससे है? तो दोस्तों ध्वनि विज्ञान का जो संबंध है वो श्रवण कौशल से है। किससे है आपका, श्रवण कौशल से है। अगर पूछता है कि हिंदी भाषा में स्वर और व्यंजन कितने होते हैं, तो दोस्तों स्वरों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है आपका, ग्यारह, और व्यंजनों की जो संख्या होती है वो होती है आपका तैंतीस। तो दोस्तों स्वर किसे कहते हैं? तो दोस्तों स्वर की परिभाषा होती है कि जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है। क्या होता है, जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है वो क्या होते हैं, स्वर कहलाते हैं। जैसे आ, आ, इ, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, कुल कितने होते हैं, ग्यारह स्वर होते हैं। और व्यंजन कैसे कहते हैं दोस्तों, अगर व्यंजन ऐसे भी कहते हैं कि जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है। क्या कहता है, जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है उसे क्या कहते हैं आपका, व्यंजन कहते हैं। जैसे कि ऐसे अक्षर जो उच्चारण के समय ध्वनि फेफड़ों के अनुस्फरित होकर मुख्य उच्चारण स्थानों को स्पर्श करते हुए निकलती है उसे क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं। दोस्तों स्पर्शी व्यंजन क्या किसे कहते हैं? तो दोस्तों स्पर्शी स्पर्श जो हमारे मुख के किसी किसी न किसी भाग को क्या करे, टच करे, उसे क्या कहते हैं, स्पर्शी व्यंजन करते हैं। तो ये क्या है, जब मुख द्वार को बंद करके खोलते हैं जिससे हवा उच्चारण स्थानों को स्पर्श करती है, उसे क्या कहते हैं? स्पर्शी व्यंजन कहते हैं। जैसे क ख ग ट ठ ढ त थ द ध फ फ फ म इत्यादि क्या है? आपका स्पर्शी व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्पर्श व संघर्षी व्यंजन किसे कहते हैं? तो दोस्तों स्पर्श संघर्षी नहीं, स्पर्श संघर्षी व्यंजन किसे कहते हैं? तो दोस्तों ऐसा वर्ड क्या करते हैं जिसको स्पर्श करने के साथ हमें क्या करना, वर्ड को बोलने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। यही कह रहा जब मुख द्वारा बहुत बहुत को बंद करके इस प्रकार बोलते हैं कि हवा स्थान को कुछ रगड़ करती हुई चली जाती, तो उसे जैसे जैसे च च बोलेंगे तो क्या करता है, स्पर्श करने के साथ हमें रगड़ करना पड़ता है। छ, ये क्या है, च वर्ग जो होता है वो क्या होता है आपका, स्पर्श संघर्षी व्यंजन कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं, स्पर्श संघर्षी व्यंजन बोलते हैं। अनुनासिक किसे कहते हैं? अगला क्वेश्चन आपका बनता है अनुनासिक किसे कहते हैं? तो दोस्तों जब मुख द्वार बंद करके खोला जाता है किंतु साथ ही नसिका भी क्या होता है, खुला रहता है, उसे क्या बोलते हैं, अनुनासिक कहते हैं। जैसे अंग, य, ड़, न, म। दोस्तों दीर्घ स्वर किसे कहते हैं? तो दोस्तों दीर्घ स्वर जो होता है कि दीर्घ स्वर जो होता है आपका, उसको दीर्घ स्वर होता है दोस्तों, इसका परिभाषा ये होती है जिसका उच्चारण जिसका उच्चारण जो होता है आपका, जिसका उच्चारण करने में हमें क्या होता है कि ह्रस्व स्वर का दोगुना समय लगता है, उसे क्या बोलते हैं, दीर्घ स्वर कहते हैं। ये जैसे कि आ ई उ, आ ई उ क्या है, री, सब क्या है, दीर्घ स्वर है। लुंठित या लोड़ित किसे कहते हैं? दोस्तों इसमें मुख द्वार जीभ की नोक से शीघ्र ही बंद हो, होता है और दो तीन बार खुलता है। यथा जैसे र र बोलेंगे कई बार हमारा र, र करता है, तो क्या होता है, उसे लुंठित या लोड़ित कहते हैं। दोस्तों अर्ध स्वर किसे कहते हैं? तो अर्ध स्वर होता है कि इसे बोलने से मुख द्वार बहुत सकरा हो जाता है। क्या होता है, इसे बोलने से मुख द्वार बहुत सकरा हो जाता है और हवा स्वर की भांति बीच से निकल जाती है। जैसे य और व, वो क्या होता है, ये सब क्या है, इसे अर्ध स्वर कहते हैं। अक्षर समूह का दूसरा नाम लिखिए। दोस्तों अक्षर समूह का जो दूसरा नाम होता है वो क्या होता है, वर्ण माला होता है। क्या होता है आपका, वर्ण माला होता है। और ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं? तो दोस्तों ह्रस्व स्वर जिसके उच्चारण में समय सबसे कम लगता है, तो क्या होता है, जिसके उच्चारण समय में सबसे कम समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। जैसे अ ई उ, ये सब क्या होते हैं, सबसे कम समय लगता है। दोस्तों उसमें व्यंजनों की संख्या है। दोस्तों उसमें व्यंजनों की अगर संख्या पूछे तो उसकी संख्या कितनी है, चार है। जैसे श, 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 ह, ये क्या होता है, उष्म व्यंजन होते हैं। क्यों इसको उष्म व्यंजन कहते हैं? क्योंकि इसका उच्चारण करते समय मुंह से क्या होती है, उष्मा निकलती है। अगला, देवनागर लिपि की क्या विशेषता है? तो दोस्तों देवनागर लिपि की जो विशेषता है ये क्या है कि सुंदर है। क्या होता है इसकी लिखावट, सुंदर तथा स्पष्ट है।
हमारा मूल्य साहित्य इसी लिपि में क्या है? संरक्षित है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, भावों तथा विचारों के आदान प्रदान कौन सा माध्यम है? तो दोस्तों भावों तथा विचारों के आदान प्रदान कौन सा माध्यम है? वो क्या है? उसका माध्यम जो होता है वो क्या है? भाषा होती है। भावों तथा विचारों का आदान प्रदान हम किसके माध्यम से करेंगे? तो भाषा के ही माध्यम से करेंगे। अगला क्वेश्चन बनता है कि मनोभावों को बोलकर, मनोभावों को बोलकर प्रकट करने का कौन सा माध्यम है? तो दोस्तों मनोभाव को अगर प्रकट करने का माध्यम जो है हम मुख से ही द्वारा तो करेंगे, इसलिए क्या है, मनोभावों को बोलकर प्रकट करने का माध्यम क्या होता है? हमारा मौखिक माध्यम होता है। क्या होता है आपका? मौखिक माध्यम होता है। अगला क्वेश्चन बनता है, पढ़कर व लिखकर विचारों का आदान प्रदान किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों पढ़कर और लिखकर विचारों का आदान प्रदान लिखित भाषा के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? लिखित भाषा के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन बनता है, ग्रंथ के बचे हुए अंश जो प्रायः अंत में जोड़े जाते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो दोस्तों उसको क्या बोलते हैं? परिशिष्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं आपका? परिशिष्ट बोलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन बनता है कि भाषा की, भाषा की चार दक्षताएं बताएं। तो दोस्तों भाषा की जो चार दक्षताएं होती है वो तो क्या होता है? पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना, ये होता है। और अगला क्वेश्चन बनता है कि भाषा के कितने रूप हैं? दोस्तों भाषा के लिखित व मौखिक दो रूप होते हैं। कितने होते हैं? दो होते हैं। अगला क्वेश्चन पूछता है कि भाषा किसे कहते हैं? दोस्तों लिखकर तथा बोलकर सम, समझी जाने वाली बातें क्या होती हैं? भाषा होती है। क्या होती है? भाषा होती है। दोस्तों लिपि क्या है? तो दोस्तों यादृच्छिक वर्ण प्रतीकों की परंपरा भाषा को दृश्य रूप में स्थायित्व प्रदान को लिपि कहते हैं। क्या होते हैं उसको? लिपि कहते हैं। जैसे मैं क क्या है? एक लिपि है कि इसका अगर मैं क बोलूं इसकी यही पहचान है, तो ये क्या है? लिपि है। दोस्तों अनेकार्थिक शब्द किसे कहते हैं? अनेकार्थी। तो भा, दोस्तों भाषा के अंतर्गत अनेक शब्द ऐसे होते हैं जिनके एक से अधिक अर्थ होते हैं, अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे कल का शब्द, आ, कल शब्द का अर्थ है पिछला दिन, और अगला दिन शोर, मशीन, सुंदर आदि। दोस्तों अगला क्वेश्चन बनता है आपका, पर्यायवाची या समानार्थी शब्द किसे कहते हैं? तो दोस्तों एक सा अर्थ प्रकट करने वाले, कैसा? देखिए समान अर्थ, मतलब एक सा अर्थ प्रकट करने वाले अनेक शब्दों को समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसे जल को नीर, वार, पानी आदि नाम से क्या होता है? जाना जाता है। तो दोस्तों कृष्ण का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो दोस्तों कृष्ण का पर्यायवाची शब्द आपका क्या होता है? जनार्दन। क्या होता है आपका? जनार्दन। दोस्तों अगला क्वेश्चन बनता है, विलोम शब्द किसे कहते हैं? दोस्तों विपरीत अर्थ देने वाले शब्द को क्या कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। दोस्तों अर्वाचीन और उचित शब्द का विलोम लिखिए। तो दोस्तों अर्वाचीन का क्या होता है? नवीन, और उचित का क्या होता है आपका? अनुचित होता है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, यश तथा भास्कर के पर्यायवाची बताइए। तो दोस्तों यश का जो होता है कीर्ति होता है, और भास्कर किसको बोला जाता है? सूर्य को क्या बोला जाता है? भास्कर बोला जाता है। तुकांत शब्द क्या है? अगला क्वेश्चन बन रहा है आपका कि तुकांत शब्द क्या है? तो दोस्तों तुकांत शब्दों में उच्चारण की दृष्टि से सभी शब्दों में अक्षरों तथा स्वरों की किसी भी प्रकार की एक रूपता होती है। यथा जैसे रुष्ट, पुष्ट, दुष्ट, इसमें क्या है देखिए स्ट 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 है, और इसमें देखो झोंक, पोक टोक, ये क्या है? अब इसमें देखिए अंडा, झंडा, पंडा, संडा, डंडा, कंडा, तो ये सब क्या है? इसी के क्या होते हैं? तुकांत शब्द कहते हैं। दोस्तों अनेकार्थी शब्द क्या होता है? तो दोस्तों भाषा को स्पष्ट, संक्षिप्त व सुंदर बनाने के लिए लिए वाक्य को एक ही शब्द में व्यक्त करने वाले शब्द को क्या कहते हैं? अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे जो बीता बिना वेतन का काम करे, दोस्तों जो बिना वेतन का काम करे उसे क्या कहते हैं? अवैतनिक। और जिसका कोई उपमा न हो उसे क्या बोल देंगे? अनुपम। क्या बोलेंगे आपका? अनुपम। दोस्तों अंश और अंश का शब्द का अर्थ बताइए। तो दोस्तों मैंने बताया कि एक अंश का जो शब्द होता है वो क्या होता है? कंधा। और एक अंश का मतलब क्या होता है? भाग होता है। तो दोस्तों यही होता है कि देखिए बहुत से शब्द ऐसे होते हैं जिनका उच्चारण समान होता है परंतु उसका अर्थ क्या होता है? भिन्न होता है। इस प्रकार के शब्दों को समुच्चरी भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। जैसे अंश और अंश दोनों का उच्चारण एक समान है परंतु अंश का अर्थ है भाग और अंश का अर्थ क्या है? कंधा है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, हिंदी के अंतर्गत कितने विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों हिंदी के अंतर्गत कितने आपका किया जाता है? ग्यारह विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। कितना? ग्यारह। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है अल्प विराम का प्रयोग कब किया जाता है? तो दोस्तों किसी वाक्य में अल्प विराम का प्रयोग देने के लिए, किसी वाक्य में क्या होता है? अल्प विराम का प्रयोग देने के लिए क्या किया जाता है? अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि राम को जगाओ मत जाने दो, राम को जगाओ मत जाने दो। यहां पर देखिए राम को जगाओ मत सोने दो, सॉरी राम को जगाओ मत सोने दो। यहां पर देखिए क्या है, और यहां पर देखिए दूसरा क्या, राम को जगाओ मत सोने दो। इसमें यह है कि इसको क्या करना है? सोना नहीं देना है, और इसको क्या है? इसको जगाना नहीं है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग कब करते हैं? तो दोस्तों विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग वाक्य के अंत में किया जाता है। कब किया जाता है? वाक्य के अंत में किया जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि लेखन के प्रकार बताइए। तो दोस्तों लेखन के प्रकार क्या है? तीन प्रकार होता है। एक सुलेख होता है, एक अनुलेख होता है और लास्ट क्या होता है? श्रुति लेखन होता है। अगला क्वेश्चन बनता है, लेखन शिक्षण से आप क्या का क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों भाषा की ध्वनियों को जब प्रतीकों एवं संकेतों के माध्यम से लिपिबद्ध कर दिया जाता है, लिपिबद्ध किया जाता है, उसे क्या बोलते हैं? लेखन कहलाता है। क्या कहलाता है आपका? लेखन कहलाता है। अगला क्वेश्चन बनता है आपका, लेखन शिक्षण की विधियां बताइए। तो दोस्तों लेखन शिक्षण की कितनी विधियां होती है? तीन विधियां होती है, जैकार्ड विधि, मॉन्टेसरी विधि और पेस्टालॉजी विधि। कौन सा? पेस्टालॉजी विधि। अगला क्वेश्चन है कि वाक्य किसे कहते हैं? तो दोस्तों मनुष्य के विचारों को पूर्णता लिखित या मौखिक रूप में प्रकट करने वाले समूह को क्या कहते हैं? वाक्य कहते हैं। क्या होता है वाक्य? मनुष्य के विचारों को विचारों की पूर्णता लिखित या मौखिक रूप में प्रकट करने वाले समूह को क्या बोलते हैं आप? वाक्य कहते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है, वाक्य को परिभाषित कीजिए। तो दोस्तों, वाक्य में भाव को अभिव्यक्त करने की क्षमता होती है। तो वाक्य में क्या होता है? भावों को क्या कहते हैं? अभिव्यक्त करने की क्या होती है? क्षमता होती है। वाक्य के प्रकार लिखिए। तो दोस्तों, वाक्य कितने प्रकार का होता है? तो दोस्तों <coughs> एक सरल वाक्य होता है, एक मिश्र वाक्य होता है और एक क्या होता है आपका? संयुक्त वाक्य होता है। तीन ही वाक्य होते हैं। इस प्रकार के क्या होते हैं आपके वाक्य होते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि लेखन शिक्षण की कोई दो विशेषताएं बताइए। तो दोस्तों, पहला क्या होता है? अक्षर शब्द वाक्यों का संतुष्ट स्वरूप प्रस्तुत करना। क्या? अक्षर शब्द वाक्यों का स्पष्ट स्वरूप प्रस्तुत करना। दूसरा, व्याकरण एवं वर्तनी की दृष्टि से क्या होनी चाहिए? शुद्धता होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? शुद्धता होनी चाहिए। दोस्तों, अगला क्वेश्चन बनता है, एक सफल एक सफल भाषा शिक्षक में कौन से गुण होने चाहिए? तो दोस्तों, शिक्षक लेखक में क्या होना चाहिए? निपुण होना चाहिए। दूसरा, भाषा का उसको क्या होना चाहिए? पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। तीसरा, प्रवाह में क्या होना चाहिए? वो वक्ता होना चाहिए। और चौथा क्या होना? शिक्षण का उच्चारित उच्चारण क्या होना चाहिए? शुद्ध रूप से होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? शुद्ध रूप से होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है कि अक्षर समूह का दूसरा नाम बताइए। तो दोस्तों, अक्षर समूह का जो दूसरा नाम होता है उसे क्या बोलते हैं? वर्णमाला कहते हैं। और दोस्तों, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि श श स श श श ह किस प्रकार के व्यंजन है? तो दोस्तों, ये सब क्या है? उष्म व्यंजन है। ये किस प्रकार के व्यंजन है? उष्म व्यंजन है, या फिर इसको हम उष्म संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। क्या है आपका? जिन वर्णों के उच्चारण में हवा मुख से रगड़ खाती हुई धीरे धीरे बाहर निकलती उन्हें क्या बोलते हैं? उष्म व्यंजन कहते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है, भाषा शिक्षण के चार प्रमुख कौशल कौन से हैं? तो दोस्तों, भाषा शिक्षण के चार प्रमुख कौशल क्या है? श्रवण, क्या है आपका? श्रवण, उच्चारण, वाचन एवं अभिव्यक्ति। क्या है आपका? अभिव्यक्ति। अगला क्वेश्चन आपका, अनभिज्ञ तथा मुक्त का क्रम विलोम लिखिए। तो दोस्तों, अनभिज्ञ क्या क्या होता है? सुविज्ञ होता है। और मुक्त क्या क्या होता है? बंधन होता है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, छत्रज्ञ किस प्रकार के व्यंजन है? तो दोस्तों, क संवर्ण छ, तर त रस संयोगे त्र और ज और य संयोगे ज्ञ, ये सब क्या होते हैं आपके? संयुक्त व्यंजन होते हैं, क्योंकि ये दो वर्णों से इसका क्या होता है? बने होते हैं। ओ और औ का उच्चारण स्थान क्या होता है? दोस्तों, ओ और औ का जो उच्चारण स्थान होता है कंठ और ओष्ठ से होता है। किससे? कंठोष्ठ इसको बोलते हैं, कंठ और ओष्ठ से। और अगला क्वेश्चन बनता है, य र लव किस प्रकार के व्यंजन है? तो दोस्तों, य र लव जो होता है आपका क्या होता है? अंतस्थ व्यंजन होते हैं। क्या होते हैं? अंतस्थ व्यंजन होते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है, अनुस्वार किसे कहते हैं? दोस्तों, अनुस्वार के उच्चारण में वायु नाक से निकलती है और उच्चारण झटके के साथ होता है, जैसे ठंडा, कंचन, जंगल इत्यादि क्या होता है? अनुस्वार होते हैं। दोस्तों, लिपि किसे कहते हैं?
लिपि किसे कहते हैं? तो दोस्तों क्या होता है, भाषा को लिखने की विधि ही क्या होती है, लिपि कहलाती है। जो हमारी भाषा किसी न किसी लिपि में लिखी गई है उसे क्या कहते हैं, लिपि कहलाती है। अथवा मुख से उच्चारित ध्वनियों को लिखने में जो ध्वनि चिन्ह विशिष्ट रूप से निर्धारित होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम, लिपि कहते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, लिपि कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपका बनता है दोस्तों, ऊष्म व्यंजनों की संख्या लिखिए। तो दोस्तों जिन वर्णों के उच्चारण में हवा मुख से रगड़ खाते हुए निकलती है, धीरे धीरे बाहर निकलती है, उन्हें ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहते हैं। और इनकी संख्या कितनी है दोस्तों, चार है, श, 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 ह। और दोस्तों ह्रस्व स्वर कहते कहते हैं। तो दोस्तों जिनके उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, जिनके उच्चारण में क्या होता है, सबसे कम समय लगता है, तो एकमात्र का समय उन्हें क्या होते हैं, ह्रस्व स्वर कहते हैं। जैसे अ, ई, उ, री, ये क्या होता है आपका, ह्रस्व स्वर कहते हैं। तो दोस्तों यही हमारा क्या होता है आपका, ये समाप्त होता है। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्या कर दीजिए, प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं अगला वीडियो बनाऊं तो उससे क्या हो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले जाए। तो दोस्तों तभी अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो क्या करिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी और इसी जोश इसी सोल के साथ। फिर बाय बाय और टेक केयर।